हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक फिर से एक नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जनरल नॉलेज के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज। रेडियोग्राफी एग्जाम में रेडियोग्राफी क्वेश्चंस के अलावा करंट अफेयर्स और जीके से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैंने कुछ इंपॉर्टेंट जीके से रिलेटेड क्वेश्चन दिए हैं जो कि आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जल्दी से, जिससे कि आपको इसी तरह की वीडियोस हमेशा मिलती रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है, द्रौपदी मुर्मू आज़ाद भारत के कौन से नंबर के राष्ट्रपति हैं? ऑप्शन ए है नौवीं, ऑप्शन बी पंद्रहवीं, ऑप्शन सी पिछहत्तरवीं, ऑप्शन डी है पैंतालीसवीं। दोस्तों यहाँ क्वेश्चन में पूछे गए कि द्रौपदी मुर्मू कौन से नंबर की राष्ट्रपति हैं आज़ाद भारत की। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी पंद्रहवीं। जो द्रौपदी मुर्मू है वो आज़ाद भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, द्रौपदी मुर्मू से पहले भारत के राष्ट्रपति कौन थे? ऑप्शन ए है Pratibha Patil, option B Rajnath Shinde, option C Ramnath Kovind, option D इनमें से कोई नहीं। यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि द्रौपदी मुर्मू से पहले जो भारत के राष्ट्रपति थे वो कौन थे? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी रामनाथ कोविंद। द्रौपदी मुर्मू से पहले रामनाथ कोविंद भारत के राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर थ्री, द्रौपदी मुर्मू किस पार्टी के मेंबर हैं? Option A Aam Aadmi Party, option B Congress party, option C Bharatiya Janata party, option D इनमें से कोई नहीं। यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि द्रौपदी मुर्मू किस पार्टी की मेंबर हैं। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी भारतीय जनता पार्टी। जो द्रौपदी मुर्मू हैं वो भारतीय जनता पार्टी से संबंध रखती हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? Option A Draupadi Murmu, option B Pratibha Patil, option C Sushma Swaraj, option D इनमें से कोई नहीं। यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी प्रतिभा पाटिल। प्रतिभा पाटिल जी भारत की पहली महिला राष्ट्रपति थी। क्वेश्चन नंबर फाइव, राष्ट्रपति बनने से पहले द्रौपदी मुर्मू किस राज्य की गवर्नर थी? Option A Jharkhand, option B Jammu Kashmir, option C Kerala, option D Delhi. दोस्तों यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है कि द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति बनने से पहले किस राज्य की गवर्नर रह चुकी हैं? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए झारखंड। जो द्रौपदी मुर्मू हैं वो राष्ट्रपति बनने से पहले झारखंड राज्य की गवर्नर थी। Question number six, Draupadi Murmu Jharkhand की गवर्नर कितने साल तक रही? ऑप्शन ए चार साल, ऑप्शन बी दस साल, ऑप्शन सी दो साल, ऑप्शन डी छः साल। यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि द्रौपदी मुर्मू झारखंड की गवर्नर कितने साल तक रही हैं? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी छः साल। जो द्रौपदी मुर्मू है झारखंड की गवर्नर छः साल तक रही हैं, 2015 से 2021 तक।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, गवर्नर किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति के द्वारा, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री के द्वारा, ऑप्शन सी राज्य मंत्री के द्वारा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। दूसरे क्वेश्चन में पूछा गया कि गवर्नर किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए राष्ट्रपति के द्वारा। जो गवर्नर की नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति के द्वारा होती है। क्वेश्चन नंबर एट, गवर्नर की नियुक्ति कितने साल के लिए की जाती है? ऑप्शन ए दो साल की अवधि के लिए, ऑप्शन बी छः साल की अवधि के लिए, ऑप्शन सी सात साल की अवधि के लिए, ऑप्शन डी पाँच साल की अवधि के लिए। ये क्वेश्चन में पूछा गया है कि गवर्नर की नियुक्ति कितने साल के लिए की जाती है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी पाँच साल की अवधि के लिए। जो गवर्नर की नियुक्ति होती है वो पाँच साल की अवधि के लिए होती है, या फिर कह सकते हैं कि गवर्नर की जो कार्यकाल होता है वो पाँच साल तक के लिए होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, द्रौपदी मुर्मू के बाद अब झारखंड के गवर्नर कौन है? Option A Ramesh Bais, option B Rupesh Kumar, option C Nitin Sharma, option D Pratibha Patil. दोस्तों यहाँ क्वेश्चन में पूछा गया है कि द्रौपदी मुर्मू के बाद अब झारखंड के जो गवर्नर हैं वो अब कौन हैं? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए रमेश बैस। जो रमेश बैस हैं वो झारखंड के गवर्नर हैं अब, जो कि द्रौपदी मुर्मू के बाद बने हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, द्रौपदी मुर्मू के पिता का नाम क्या है? Option A Ramesh Bais, option B Suresh Narayan Dubey, option C Nirup Narayan Tudu, option D Birinchi Narayan Tudu. यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि द्रौपदी मुर्मू के पिता का नाम, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी बिरिंची नारायण टुडू। द्रौपदी मुर्मू के पिता बिरिंची नारायण टुडू हैं और ये गांव के सरपंच रह चुके हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, द्रौपदी मुर्मू के पति कौन थे? Option A Ramesh Bais, option B Suresh Charan Murmu, option C Nirup Narayan Tudu, option D Shyam Charan Murmu. दोस्तों यहाँ क्वेश्चन में द्रौपदी मुर्मू के पति का नाम पूछा गया है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी श्यामचरण मुर्मू। श्यामचरण मुर्मू द्रौपदी मुर्मू के पति थे, जो कि एक बैंकर थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, राष्ट्रपति को कितने साल के लिए नियुक्त किया जाता है? ऑप्शन ए है एक साल के लिए, ऑप्शन बी तीन साल के लिए, ऑप्शन सी पाँच साल के लिए, ऑप्शन डी दस साल के लिए। यह क्वेश्चन में पूछा गया है कि राष्ट्रपति को कितने साल के लिए नियुक्त किया जाता है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी पाँच साल के लिए। जो राष्ट्रपति की जो नियुक्ति होती है वो पाँच साल के लिए होती है।